आप सभी को मेरा नमस्ते। Impact Education Hub के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे आपका हार्दिक स्वागत है। आपका सिलेबस मैथमेटिक्स का ऑलरेडी हो चुका था, तो आज अपन, मैंने बोला था आपको कि अपन सिलेबस होने के बाद एक आपके एग्जाम में आया हुआ पेपर ले लेंगे। तो आपके आज अपन पेपर की बात करेंगे, जो पेपर आपके एग्जाम में, मेन एग्जाम में पूछा जाता है, कैसे किस टाइप के क्वेश्चंस होते हैं उसमें, वो सब करेंगे अपन। तो उसमें आपके दो सेक्शन होते हैं, सेक्शन ए, सेक्शन ए और सेक्शन बी। सेक्शन बी, जो सेक्शन ए में क्या होते हैं, छोटे क्वेश्चन होते हैं, बीस क्वेश्चन। बीस क्वेश्चन में तो दस तो क्या होते हैं, fill in the blanks, fill in the blanks, और दस क्या होते हैं, ऑब्जेक्टिव टाइप, ऑब्जेक्टिव टाइप, दस ऑब्जेक्टिव टाइप और दस फिल इन द ब्लैंक्स। ये आपको ब्लैंक्स फिल करने होते हैं और ऑब्जेक्टिव में ऑप्शंस टिक करने होते हैं। जैसे ए बी सी डी चार ऑप्शन दे दिए किसी क्वेश्चन के, तो सही कौन सा है वो आ, आपके साइड में बॉक्स दिया होगा, उसमें लिखना होता है। और जो सेक्शन बी होता है, सेक्शन बी होता है जो आपके बड़े क्वेश्चन होते हैं वो पूछे जाते हैं। इसमें, इसमें आपको टोटल उसका मेथड कंप्लीट सॉल्यूशन करना है, और उसमें क्या है, जैसे रफ में कर लिया सॉल्यूशन, उसके बाद जो ऑप्शन आया वो लिख दिया। तो अपन आज पहले इस क्लास में अपन सेक्शन ए कर लेते हैं, उसके बाद सेक्शन बी देखेंगे अपन। तो पहले सेक्शन ए में किस किस टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो अपन देखते हैं। आपके पहले है fill in the blanks, blanks fill करने, और उसका फर्स्ट क्वेश्चन ये है, इफ एफ ऑफ एक्स बराबर x cube minus x then f minus one. अगर कोई फंक्शन है जिसकी वैल्यू क्या है एक्स क्यूब माइनस एक्स, तो अपन को एफ ऑफ माइनस वन निकालना है। अब ये आपको पता चल रहा है किससे है, फंक्शन, फंक्शन वाला चैप्टर जो अपन ने पढ़ा था, फंक्शन वाला चैप्टर अपन ने पढ़ा था, उसमें अपन ने इस टाइप के क्वेश्चन करे थे कि x की जगह अपन कोई भी वैल्यू रखते थे, कोई भी अचर वैल्यू रखते थे तो वो उसकी वैल्यू आ जाती थी अपने पास। तो अपन को क्या रखना है, x बराबर माइनस वन, x बराबर माइनस वन रखेंगे तो क्या होगा अपने पास, एफ ऑफ माइनस वन बराबर माइनस वन का क्यूब माइनस माइनस वन। अब ये क्या होगा, माइनस वन का क्यूब कितना होता है, माइनस वन ही होता है, और ये माइनस माइनस क्या बन जाएगा, प्लस प्लस वन, तो ये कैंसिल आउट हो गया और ये क्या आ गया, जीरो। तो इसकी वैल्यू कितनी आएगी, यहाँ पे क्या लिख देना है अपन को, जीरो। ये इसका फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर हो गया, ये आपका एक नंबर पक्का हो गया। अब बिल्कुल बिल्कुल इजी क्वेश्चन है, जिस लेवल के अपन ने क्लास में करें उससे भी बिल्कुल जीरो लेवल है।
नेक्स्ट क्वेश्चन अपने पास लिमिट वाले चैप्टर से लिमिट अपन ने पढ़ी थी। लिमिट लिमिट में क्या था? लिमिट में अपन ने देखा था कि अगर डायरेक्ट लिमिट लग रही है, तब तो लगा देते हैं। अगर नहीं लग रही, ज़ीरो बटा ज़ीरो का रूप बन रहा है, ज़ीरो बटा ज़ीरो का तो अपन उसके क्या करते थे? या तो फैक्टर्स करते थे, या फैक्टर्स नहीं तो एल हॉस्पिटल रूल लगाते थे। <clears throat> तो अपन यहाँ पे क्या करेंगे? इसमें डायरेक्ट लगा के देखेंगे तो अपने पास क्या बनेगा? पाँच का स्क्वायर माइनस पच्चीस अपॉन पाँच माइनस पाँच। तो ये बना ज़ीरो बटा ज़ीरो ज़ीरो बटा ज़ीरो, जो कि अपरिभाषित है। तो अपन क्या करेंगे? इसके फैक्टर्स करेंगे पहले। फैक्टर्स कैसे करेंगे? <clears throat> अपने पास जैसे इसको क्या लिख सकते हैं? Limit x tends to five x square minus five का square upon x minus five. इसको क्या लिख सकते हैं? एक्स स्क्वायर माइनस फाइव का स्क्वायर। अब जैसे अपन a square minus b square, ये क्या होता है? A minus b multiply a plus b, a plus b ये होता है। तो अपन इसको भी क्या लिख सकते हैं? Limit x tends to five, x tends to five, x tends to five, x minus five और x plus five upon x minus five. तो ये क्या होगा? ये कैंसिल आउट हो जाएगा और अपने पास बचेगा क्या? Limit x tends to five x plus five. अब डायरेक्ट क्या कर देना है? X की वैल्यू रख देंगे तो x की वैल्यू कितनी आएगी? पाँच प्लस पाँच बराबर दस। इस टाइप के क्वेश्चन अपन ने बहुत क्वेश्चन कर रहे थे क्लास में। तो ये क्या हो जाएगा यहाँ पे? दस। इसका दस क्या होगा? आंसर होगा। ऐसे अपन को ये ब्रैकेट फिल करना है, सॉरी ये जो रिक्त स्थान है इसको फिल करना है। अब अपने पास अगेन लिमिट वाले क्वेश्चन है, लिमिट वाला। तो अपन ने लिमिट वाले चैप्टर में पढ़ा था, जैसे कोई भी फंक्शन है अगर एडिशन में है, मल्टीप्लीकेशन में है और डिवीजन में है, तो उनकी अगर कंबाइंड लिमिट ले रहे हैं, यहाँ पे देखो ये कंबाइंड लिमिट ले रहा है और फंक्शन किसमें है? डिवीजन में है, तो उसकी क्या करते थे? अलग अलग ऊपर नीचे लिमिट ले लेते थे। तो अपन कैसे लेंगे यहाँ पे? Limit x tends to a और अपने पास f of x upon g of x, ये क्या है? फंक्शन है। तो इसकी अपन ऐसे भी कर सकते हैं इसको limit x tends to a f of x upon limit x tends to a g of x, g of x. अब अपन को क्वेश्चन में गिवन है limit x tends to a है और एफ ऑफ एक्स है, तो क्या है अपने पास? उसकी वैल्यू क्या है? ए, उसकी वैल्यू क्या है? ए, तो यहाँ पे ए आ जाएगा। दूसरा क्या है? Limit x tends to a g of x की वैल्यू क्या है? बी, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा? बी। तो अपने पास आंसर क्या होगा? A upon B.
A upon B. ये क्वेश्चन इस टाइप से लिमिट के दो क्वेश्चन थे, वो अपन ने इस टाइप से करें। अब अगेन अपने पास है स्ट्रेट लाइन का। स्ट्रेट लाइन अपन ने कल ही पढ़ी थी सरल रेखा, तो उसमें क्या होगा, टू एक्स, जैसे किसी रेखा का समीकरण है, equation of line, equation of line given है अपन को, equation of line two x minus three y बराबर सिक्स, ये गिवन है। तो इसमें अपन ने दो तीन चीजें निकाली थी, एक तो स्लोप ग्रेडियंट जिसे बोलते हैं या प्रवणता जिसे बोलते हैं वो निकाली थी। उसके बाद अपन ने इंटरसेप्ट पॉइंट देखा था, उसके अंतःखंड, इंटरसेप्ट को क्या बोलते हैं, अंतःखंड, अंतःखंड। अगर y पे इंटरसेप्ट कर रहा है तो x की वैल्यू क्या करते थे, जीरो करते थे। अगर x पे इंटरसेप्ट कर रहा है तो y की वैल्यू क्या करते थे, जीरो करते थे। अपने पास वैसे होता था y बराबर mx प्लस सी, तो इसमें क्या होती थी, इसको स्लोप बोलते थे अपन, स्लोप। लेकिन इसमें स्लोप पूछा नहीं गया, इसमें क्या पूछा है, इंटरसेप्ट पॉइंट पूछा है। तो x की वैल्यू क्या कर देंगे अपन, जीरो रख देंगे। इंटरसेप्ट पॉइंट निकालने के लिए क्या करते हैं, x की वैल्यू जीरो रखते हैं। तो अपने पास ये है इक्वेशन, ये है, तो यहाँ पे रखेंगे two zero minus three y बराबर सिक्स, तो ये जीरो हो गया, minus three y is equal to six, y बराबर क्या हो जाएगा, सिक्स अपॉन माइनस थ्री, तो ये हो जाएगा माइनस टू, माइनस टू। तो यहाँ पे आंसर कितना आ जाएगा अपने पास, माइनस टू, जो कि y का इंटरसेप्ट पॉइंट है। Y का इंटरसेप्ट पॉइंट क्या है, माइनस टू। कैसे निकाला अपन ने, स्ट्रेट लाइन का कॉन्सेप्ट आपको अच्छे से बताया था। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है अपने पास डिफ्रेंशिएशन। डिफ्रेंशिएशन, तो डिफ्रेंशिएशन में कुछ फॉर्मूले करवाए थे, तो जो ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन होंगे आपके, उनमें क्या है, डायरेक्ट फॉर्मूले बेस्ड ही आपके क्वेश्चन पूछे जाएँगे। तो इसमें जैसे टेन एक्स का क्या था, टेन एक्स का अपन को पता है sec square x, sec square x, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, सेक स्क्वायर एक्स। ये डायरेक्ट फॉर्मूला था, direct formula differentiation tan x का क्या होता है, सेक स्क्वायर एक्स। फॉर्मूले आपने पढ़ लिए होंगे। उसके बाद अपने पास है एक्स लॉग टी, देन ये भी अगेन क्या है अपने पास, अगेन डिफ्रेंशिएशन। तो अपन ने एक चीज पढ़ी थी लॉग एक्स, लॉग एक्स, तो इसका डी अपॉन डी एक्स जब करते थे तो क्या आता था अपने पास, एक बटा एक्स, एक बटा एक्स। यहाँ पे क्या है अपने पास, यहाँ पे है अपने पास एक्स बराबर लॉग टी, लॉग टी, तो इसका टी के सापेक्ष, टी के सापेक्ष अवकलन करने पर, अवकलन करने पर टी के सापेक्ष करेंगे तो d x upon d t, d x upon d t बराबर d upon d t log t. तो अपने पास x का था तो x का इस टाइप से किया था, तो यहाँ पे क्या है t के सापेक्ष कर रहे हैं और t का करना है, तो क्या हो जाएगा one upon t, one upon t. तो अपने ब्लैंक्स में क्या आएगा one upon t, one upon t. तो ये क्या है डायरेक्ट फॉर्मूले बेस्ड है डिफ्रेंशिएशन, इस टाइप से कर लेंगे अपन। अपने पास नेक्स्ट है sec square x, sec square x का इंटीग्रेशन, इंटीग्रेशन पढ़ा था अपन ने, इंटीग्रेशन। तो इंटीग्रेशन में भी डायरेक्ट फॉर्मूला है, डायरेक्ट फॉर्मूला है सेक स्क्वायर एक्स का क्या होता था इंटीग्रेशन, जस्ट अवकलन का अपोजिट। तो यहाँ पे आ जाएगा tan x, tan x plus c, यहाँ पे आ जाएगा tan x plus c, tan x plus c. तो ब्लैंक्स में क्या आएगा tan x plus c, direct formula है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है अपने पास डिटर्मिनेट से। आपको दो चीजें ध्यान रखनी है, एक तो अपने पास होता है ये वाला ब्रैकेट, ये वाला ब्रैकेट, तो ये तो किसके लिए होता है मैट्रिक्स, ये तो होता है मैट्रिक्स के लिए। दूसरा अपने पास होता है ये वाला ब्रैकेट, इसको मोड, मोड भी होता है ऐसा, लेकिन अपन को क्या करना है मोड नहीं बोलना है इसको। ये क्या है डिटर्मिनेट के लिए, डिटर्मिनेट, डिटर्मिनेट के लिए। तो जब अपने पास टू बाई टू ऑर्डर की डिटर्मिनेट होती थी तो अपन क्या करते थे, जैसे अपने पास था A one one, A one two, A two one, A two two, ये होती थी। तो अपन इसका यहाँ पे क्या था, इसको डिटर्मिनेट रखना है, मैट्रिक्स नहीं बनानी है। टू डिटर्मिनेट कब होगा, जब मोड के टाइप का ब्रैकेट होगा अपने पास। <clears throat> तो इसको करते थे A one one multiply A two two minus A two one multiply A one two, ये इसका सॉल्यूशन होता था। तो इस टाइप से इसको करेंगे तो क्या होगा अपने पास, four multiply one, four multiply one minus minus one multiply three, तो ये क्या हो जाएगा फोर, ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा प्लस थ्री, तो अपने पास क्या आया सेवन, इसका मान कितना आया सेवन। तो यहाँ पे क्या लिखेंगे, यहाँ पे ब्लैंक्स होगा, उसकी वैल्यू क्या आएगी सेवन, सेवन। तो ये डिटर्मिनेट अपन निकल लिया। उसके बाद ये क्या है, ये देखो अब मैट्रिक्स है। अपन ने देखा था जब दो मैट्रिक्स को आपस में सब्ट्रैक्ट या ऐड करते हैं तो उसका प्रत्येक अवयव जो उसका संगत अवयव है उसके साथ क्या होता था, ऐड होता था। मैट्रिक्स में ये टू बाई टू ऑर्डर की मैट्रिक्स है, ये भी टू बाई टू ऑर्डर की मैट्रिक्स है। एडिशन और सब्सट्रैक्शन में क्या होता था, है ऑर्डर सेम होना चाहिए, ऑर्डर हमेशा सेम होना चाहिए।
तो इसमें कितने अवयव है? जो अंदर उसके संख्याएँ होती थी उसको क्या बोलते थे अपन? अवयव बोलते थे। वो आप मैट्रिक्स की क्लास में देख सकते हो या यहाँ से भी समझ में आ जाएगा। जो अंदर संख्या है इनको क्या बोलेंगे? अवयव बोलेंगे। इसमें कितने चार अवयव है तो इसमें भी कितने होने चाहिए? चार होने चाहिए। तो अपन क्या करेंगे? जैसे A one one, A one two, A two one, A two two, दो अपने पास दो मैट्रिक्स है, minus B one one, B one two, B two one और B two two, B two two, ये दो मैट्रिक्स है। तो इसको करेंगे अपन A one one minus B one one, A one two minus B one two, A two one minus B two one, A two two minus B two two. ये क्या करते हैं अपन, जो संगत अवयव होते हैं दो मैट्रिक्स के उनको आपस में जोड़ते हैं या घटाते हैं। तो यहाँ पे क्या पूछ रहा है अपन को? माइनस पूछ रहा है। तो माइनस पूछ रहा है तो अपन क्या करेंगे? Minus one, minus sorry one, one में से टू माइनस करेंगे। दूसरा अवयव क्या है? टू है, और दूसरी मैट्रिक्स का क्या है? वन, तो माइनस वन करेंगे। इसका तीसरा अवयव है चार, चार माइनस तीन, चार माइनस तीन, यहाँ पे है तीन, तीन और minus minus one, minus one, तो ये क्या हो जाएगा अपने पास? माइनस का वन और ये हो जाएगा वन, वन और ये प्लस फोर। तो ये मैट्रिक्स आ गई अपने पास। तो यहाँ पे जो अपने पास ब्लैंक्स दे रखा है इसमें क्या आएगा? माइनस वन, वन और वन फोर, ये अपना सॉल्यूशन होगा। तो इस टाइप से अपन करेंगे। अगर यहाँ पे एडिशन होता तो प्लस होता, तो प्लस में यहाँ पे क्या होता? यहाँ पे प्लस आ जाता। तो ये सब चीजें इस टाइप से करनी है। अब जैसे ये है अपने पास, अब ट्रांसपोज मैट्रिक्स देखी थी अपन ने। ट्रांसपोज कैसे होता है? ट्रांसपोज मैट्रिक्स, ट्रांसपोज उसमें क्या होता था, जैसे अपने पास रो है, जैसे फर्स्ट रो है उसको क्या बना देते थे अपन? फर्स्ट कॉलम। सेकंड रो है उसको सेकंड कॉलम, थर्ड रो है उसको थर्ड कॉलम, फोर्थ रो है उसको फोर्थ कॉलम। तो अपने पास ये मैट्रिक्स है, तो इसको क्या कर देंगे अपन? ए बराबर two minus one three, one two five, one two minus one, ये है। इसको क्या करेंगे अपन? ए ट्रांसपोज, ए ट्रांसपोज तो क्या हो जाएगा? जो फर्स्ट वाली रो है उसको फर्स्ट कॉलम दो माइनस एक तीन, सेकंड रो है उसको second column one two five, third row है उसको third column one two minus one, ये क्या हो जाएगा? इसके ट्रांसपोज मैट्रिक्स। तो इसको क्या कर देंगे यहाँ पे, वहां लिख देंगे ब्लैंक्स में।
Two minus one three and one two and five, उसके बाद वन टू माइनस वन, ये आ जाएगी यहाँ पे। तो ये इस टाइप से ये आपके दस क्वेश्चन थे फिल इन द ब्लैंक्स के, जो अपन ने बिल्कुल इजी इजी तरीके से कर लिए और इजीली हो भी गए। तो ऐसे ही क्वेश्चन आपके मेन एग्जाम में पूछे जाएंगे, ऐसे ही क्वेश्चन आपके मेन एग्जाम में पूछे जाएंगे जो फिल इन द ब्लैंक्स में होंगे और दस क्वेश्चन होंगे, वो आपको इस टाइप से करने हैं। उसके बाद है अपने पास चूज द करेक्ट आंसर। आपको दस क्वेश्चन गिवन होंगे जिनमें क्या होगा, आपको ध्यान रखना है ये पेपर आपको दिया जाएगा, उसके बाद जब फिल करने के बाद वापस ले लिया जाएगा, उसके बाद जो सेक्शन बी वाला है वो दिया जाएगा, वो आपको पेपर घर लाने दिया जाएगा, लेकिन उसको करके कॉपी को सबमिट करना होता है। इसमें क्या है, जैसे चूज द करेक्ट आंसर, चार ऑप्शन गिवन होंगे, हर क्वेश्चन के चार ऑप्शन गिवन होंगे, उनमें से एक करेक्ट आंसर होगा और तीन इनकरेक्ट आंसर होंगे। अपन को क्या करना है, करेक्ट आंसर चूज करना है, और जो साइड में राइट हैंड साइड में क्या दिया होगा, एक बॉक्स दिया होगा, आयताकार या स्क्वायर फॉर्म में एक बॉक्स होगा, उसमें क्या करना है, अपन को अपना आंसर लिखना है। अपने पास क्या है, अब ये देखो ये कौन सा है, फंक्शन से है, ये फंक्शन वाला चैप्टर था उससे ये है। तो इसमें क्या करना है, अपने पास f of a is equal to है ए माइनस थ्री, ये गिवन है, तो मैं ए बराबर क्या रखना है, ए स्क्वायर, क्योंकि मेरे को चाहिए f of a square, f of a square. तो यहाँ पे क्या करेंगे अपन, ए की जगह ए स्क्वायर रख देंगे, तो हो जाएगा ए स्क्वायर माइनस तीन, ए स्क्वायर माइनस तीन। अब इसमें देखो कौन सा ऑप्शन है, ए स्क्वायर माइनस तीन, ये नहीं है, ये भी नहीं है, ये है, तो ये अपना सही आंसर होगा। अपन को क्या करना है, यहाँ पे सी फिल कर देना है, बॉक्स में सी फिल कर देना है, ऐसे इस टाइप से करने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है अपने पास, द वैल्यू ऑफ लिमिट वाला क्वेश्चन है। अब आप लोगों ने एक चीज पढ़ी थी, मतलब कुछ मैंने बेसिक वो लिखवाई थी जो डायरेक्ट रिजल्ट थे, उनमें था एक limit x tends to zero sine x upon x, अगर ये है तो इसकी डायरेक्ट वैल्यू क्या होती थी, वन, डायरेक्ट क्या होती थी, वन। तो जो सेक्शन ए में जो भी क्वेश्चन पूछे जाएंगे वो बिल्कुल बेसिक होंगे और वन लाइनर होंगे, तो इसमें डायरेक्ट ये है। तो अपने पास क्या है, limit x tends to zero sine two x upon x, ये है। अब मेरे को क्या करना है, इसको मेरे को इस फॉर्म में बनाना है, जैसे ये कंप्लीट क्या है, इस कंप्लीट को मैं मान लूं कंप्लीट एक्स है टू एक्स, तो यहाँ पे भी क्या बनाना है मेरे को, टू एक्स बनाना है। तो मैं क्या करता हूँ, इसको ऊपर नीचे टू से मल्टीप्लाई करता हूँ, टू से मल्टीप्लाई करता हूँ। अब जैसे अपन ने पढ़ा था limit x tends to a और यहाँ पे कोई वैल्यू के थी f of x, f of x, तो इसको करते थे k limit x tends to a f of x. इसका क्या मतलब है, के कोई अचर वैल्यू है जो कि क्या आ जाएगी, बाहर आ जाती है और फंक्शन पे लिमिट लग जाती है। तो वैसे ही अचर वैल्यू क्या है, इसमें दो है, दो है तो दो बाहर आ जाएगा, limit x tends to zero sine two x upon two x, sine two x upon two x, जो कि क्या हो जाएगा अपने पास ये वाला कंप्लीट क्या है, वन है, वन है, तो अपने पास क्या आया इसका answer two, two multiply one बराबर टू, टू। अब इसमें टू कौन सा ऑप्शन है, सी ऑप्शन है, टू सी ऑप्शन है, तो अपन सी यहाँ पे फिल कर देंगे, सी यहाँ पे फिल कर देंगे। उसके बाद थर्ड क्वेश्चन अपने पास, थर्ड अपने पास centre of the circle, circle का इक्वेशन है, उससे क्या बताना है अपन ने, अपन को सेंटर बताना है। Centre of the circle is क्या है, मतलब सर्कल का, सर्कल का सेंटर क्या होगा, सर्कल का सेंटर क्या होगा। तो अपने पास x minus के का होल स्क्वायर प्लस अपने पास था x minus h का whole square plus y minus k का होल स्क्वायर बराबर ए स्क्वायर, जिसमें h और k क्या थे, h और k अपने पास थे सेंटर, और a क्या था, त्रिज्या, रेडियस बराबर a, और h और k क्या थे, सेंटर के निर्देशांक। तो इसको इक्वेशन क्या है अपने पास, x square plus y minus one का whole square upon two square मान सकते हैं इसको। तो इस पे तो क्या है, जीरो है, तो जीरो और इसका क्या है माइनस, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा वन। तो इसके सेंटर क्या होंगे, जीरो और वन, जीरो और वन। तो यहाँ पे ए ऑप्शन, ए ऑप्शन यहाँ पे क्या आ जाएगा, ए ऑप्शन। फोर्थ अपने पास क्या है, fourth question, slope of the line, slope of the line. अब लाइन ये है अपने पास, तो इसकी स्लोप क्या होती थी, अपने पास था y बराबर एम एक्स प्लस सी, इस टाइप से। तो इसको कैसे बनाएंगे, अपने पास है minus two x plus y बराबर थ्री, तो इसको करते हैं अपन y बराबर टू एक्स प्लस थ्री। तो ये अपने पास m है, ये c है, तो इसकी स्लोप कितनी होगी, स्लोप होगी दो, स्लोप होती है प्रवणता, तो आंसर क्या आएगा, बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपने पास d upon D x. अब जैसे दो d two upon D x two, इसका मतलब है दो बार अ, क्या करना है अपन को, अवकलन करना है। तो सबसे पहले अपन d upon d x, और d upon D x ये है अपने पास एक्स स्क्वायर प्लस एक्स, तो इसका करेंगे, इसका करेंगे तो क्या होगा टू एक्स प्लस वन और d upon d x again करना है, इसका अगेन करना है, दो बार करना है, तो क्या हो जाएगा इसका तो टू हो जाएगा plus zero, two plus zero, तो आंसर क्या आएगा टू, तो यहाँ पे क्या होगा टू। नेक्स्ट अपने पास है, अब ये डायरेक्ट फॉर्मूला है, किसी भी जो एक्सपोनेंशियल फंक्शन होता है उसी पे बेस्ड है ये, तो इसका डायरेक्ट फॉर्मूला क्या होता है अपन d upon d x sorry k x, अगर ऐसा कुछ हो अपने पास तो क्या होगा k x log base e x, ये होता है इसका डायरेक्ट फॉर्मूला। तो ये क्या होगा इसका बी, इसका बी ऑप्शन, ये आप नोट कर लेना के कोई अचर वैल्यू है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है अपने पास कोसेक एक्स कोट एक्स का डी एक्स क्या होता था minus cosec x, minus cosec x, तो ये हो जाएगा डी, ये क्या हो जाएगा डी। अपने पास एट क्वेश्चन क्या है, एट क्वेश्चन है अपने पास, इसका क्या करना है, अवकलन करना है, सॉरी समाकलन करना है, तो तीन तो बाहर आ जाएगा, एक्स स्क्वायर का क्या करना है डी एक्स, तो एक्स की पावर दो प्लस एक बटा दो प्लस एक, तो एक्स का क्यूब बटा तीन और मल्टीप्लाई में क्या था तीन, तो ये तीन क्या होगा कैंसिल होगा, अपने पास क्या आएगा एक्स क्यूब और सी अपन कांस्टेंट ऐड कर देते, तो एक्स क्यूब प्लस सी, तो क्या आएगा डी। उसके बाद नेक्स्ट है अपने पास ये क्या है, अब ये क्या है डिटर्मिनेट है या मैट्रिक्स है, ये डिटर्मिनेट है क्योंकि ये क्या है मोड का फॉर्म ब्रैकेट है, तो ये वाला क्या होगा इसका सॉल्यूशन टू एक्स अपन ने पीछे करा था उसी टाइप से करना है, माइनस जीरो बराबर ये हो जाएगा तीन माइनस एक, तो ये होगा टू एक्स बराबर टू, तो एक्स बराबर क्या होगा वन, एक्स बराबर क्या होगा वन, जो कि बी ऑप्शन में है, तो यहाँ पे क्या आएगा बी ऑप्शन आएगा अपने पास। लास्ट क्वेश्चन है अपने पास ब्रैकेट्स वाला, ये अपने पास क्या है इसका डिटर्मिनेट निकालना था, तो ये अपन ने एक चीज पढ़ी थी plus minus plus minus plus minus plus minus plus, ये क्या था अपन को जैसे फर्स्ट रो लेते थे, इसमें क्या लेते थे अपन, जैसे वन लेंगे फर्स्ट रो वन, तो वो प्लस लेना है अपन को, प्लस लेना है, उसके बाद क्या इसके सामने वाला छोड़ देते थे, इसके नीचे वाला, तो ये बचेगा अपने पास ये बचेगा अपने पास चार, दो दो, तीन। उसके बाद लेते थे माइनस का साइन लेना है, टू लेना है। टू लेंगे तो ये वाला ये वाला छोड़ना है, ये वाला छोड़ना है। तो टू, वन और टू, थ्री। उसके बाद क्या लेना है? प्लस का साइन लेना है और वन लेना है। तो ये वाला छोड़ना है, ये वाला छोड़ना है। क्या बचेगा अपने पास? टू, फोर और वन, टू। अब इसको सोल्व कर लेते हैं। वन, ये हो जाएगा बारह माइनस चार, माइनस टू, ये हो जाएगा छः माइनस दो, प्लस वन, ये हो जाएगा अपने पास चार माइनस चार। तो ये तो ज़ीरो हो गया, ये कितना हो गया तीन तीन का डबल माइनस का छः, ये कितना हो गया? सॉरी ये चार चार का डबल आठ, चार का डबल माइनस का आठ, और ये कितना हो गया? बारह में से चार गया तो आठ, प्लस का आठ। तो ये क्या आया अपने पास? ज़ीरो। इसकी वैल्यू क्या आई डिटर्मिनेंट की? ज़ीरो, जो कि किस ऑप्शन में? ए ऑप्शन में। तो अपन ने इस टाइप से ये क्वेश्चंस करे जो बिल्कुल बेसिक से थे और आप इजीली कर लोगे ये। तो ये क्लास आपको अच्छे से देख लेनी है एक बार। ये आपका सेक्शन ए का पार्ट था। अब सेक्शन बी करेंगे अपन जो नेक्स्ट क्लास में करेंगे, उसमें भी आपके एग्ज़ाम का पेपर है, वो अपन सोल्व करेंगे यहाँ पे। अभी ये क्लास यही और करते हैं क्योंकि अपन नेक्स्ट क्लास में देखेंगे सेक्शन बी के क्वेश्चंस। Thank you.